हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से boatneck ब्लाउज़ के गले की कटिंग करना बताऊंगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जब भी हम boatneck ब्लाउज़ के नेक की कटिंग करते हैं, हमारे मन में यही शंका होती है कि हमें boatneck ब्लाउज़ के गले की चौड़ाई कितनी रखनी होगी। आज मैं आपके इसी सवाल का जवाब इस वीडियो में देने वाली हूँ।
इसीलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको boatneck ब्लाउज़ के गले के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। आइए अब हम boatneck ब्लाउज़ के गले की कटिंग करना आपको बताते हैं। सबसे पहले हमने boatneck ब्लाउज़ की कटिंग करने के लिए यह ड्राफ्टिंग पेपर लिया हुआ है। इस पर मैं आपको ड्राफ्टिंग करना बताऊंगी।
जब भी हम कोई boatneck ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसके लिए हमें शोल्डर का जो परफेक्ट मेज़रमेंट होता है वो लेना बहुत ज़रूरी होता है। मेज़रमेंट के बिना हम boatneck ब्लाउज़ की फ़िटिंग अच्छी नहीं बैठती। इसीलिए आप कोशिश करें कि जब भी आप boatneck ब्लाउज़ बनाएं तो जिसका भी boatneck आप बना रहे हैं उसके शोल्डर का जो परफेक्ट मेज़रमेंट है आप वो ले लें। उसके बाद ही हम boatneck ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं। boatneck के गले की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें जो उसकी ब्रॉडनेस है साढ़े चार इंच की हम मार्किंग करेंगे। साढ़े चार इंच की ब्रॉडनेस हमें boatneck में लेनी होती है। अगर आप इसे कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पर जो एक परफेक्ट जो मेज़रमेंट होता है, रेगुलर मेज़रमेंट यही चलता है कि आप साढ़े चार इंच की चौड़ाई रखें। और हमें जो नेक की लेंथ है साढ़े तीन इंच पर मार्क करनी है। उसके बाद हम इसे एक बॉक्स बना लेंगे और इस बॉक्स में हमें boatneck का शेप ड्रॉ करना है। हमने ये बॉक्स बना लिया है। अब हम इसमें आपको boatneck का शेप देकर बताएंगे। हमें बिल्कुल नाव के आकार में इसका शेप ड्रॉ करना है। शेप ड्रॉ करने से पहले हम ऊपर के पार्ट में हाफ इंच का मार्जिन छोड़ देंगे जो हमारा stitching में जाएगा। हाफ इंच के मार्जिन के नीचे से हमें boatneck के शेप को ड्रॉ करना है। इस तरह से आपको boatneck का शेप ड्रॉ करना है। हमें इसे बहुत ज़्यादा गोलाई में नहीं रखना है। इसी तरह से हम इसे नाव के आकार में बना लेंगे।
अगर आपको इस तरह से शेप देने में परेशानी होती है तो आप एक कटोरी की हेल्प से भी इसका शेप ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप कटोरी को रख लीजिए। उसके बाद हमें सिर्फ इतने इतने पार्ट में गोलाई का शेप देना है और ऊपर से आप ऊपर वाले शेप में मिलाकर और नीचे से आप नीचे इस लाइन पर मिला सकते हैं।
कटोरी की हेल्प से आप बिल्कुल आसान तरीके से शेप को ड्रॉ कर पाएंगे और आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। अब हमें इसके हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेना है और हम पूरे गले का शेप बना लेंगे।
अभी हमने अपना शेप पूरी तरह से ड्रॉ कर लिया है। अब मैं आपको इसे कटिंग करना बताऊंगी। अब हम इसे कटिंग कर लेते हैं। मैंने आपको हर वीडियो में बताया हुआ है कि जब भी आप कटिंग करेंगे तो जो हमारा सीज़र का पीछे वाला हिस्सा है उसी से हमें कट करना है, जिससे कि हमारा जो नेक है या कोई भी चीज़ हम कट करते हैं वो बहुत ही फिनिशिंग से और अच्छी तरह से कट होकर तैयार होती है। इसीलिए हमें हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें पीछे वाले पार्ट से ही कटिंग करनी है। ये हमने इसके पहले हमें बाहर वाली लाइन कट की है, अब हम इसके अंदर वाली लाइन को कट कर लेते हैं। कट करने के बाद मैं आपको इसका शेप बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये कट हो चुका है। अब आप इसे देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट जो boatneck है हमारा बनकर आया है। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है और फिटिंग में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही अच्छी तरह से यह फिटिंग भी हो जाता है। अब मैं आपको जो बैक नेक है उसकी कटिंग करना बताऊंगी। बैक नेक की कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें फिर से एक पेपर लिया हुआ है, ड्राफ्टिंग पेपर हमें लेना है। इसमें हम बैक नेक की ड्राफ्टिंग की मार्किंग कर लेते हैं। बैक नेक की हम इसमें अब मार्किंग करेंगे। हमें इसकी जो ब्रॉडनेस है फ्रंट नेक के हिसाब से ही लेनी है। जिस तरह से हमने फ्रंट नेक में साढ़े चार इंच की ब्रॉडनेस ली है, इसमें भी हम साढ़े चार इंच की ब्रॉडनेस लेंगे। और जो बैक नेक का हम जो लेंथ है वो हमें थ्री इंचेस नहीं लेते हुए टू इंचेस की लेनी है। फ्रंट नेक में हमें हमेशा थ्री इंचेस लेना होता है और बैक नेक में हम टू इंचेस लेंगे। इसके बाद हमें जो नीचे का शेप है उसे अलग से ड्रॉ करना है। सबसे पहले हमें जो बैक नेक का एक साइज़ पता होना चाहिए, जितने भी नेक साइज़ का पहनते हैं उस हिसाब से हम नेक की लेंथ ड्रॉ करेंगे। जैसे अगर कोई टेन इंचेस का पहनता है, साढ़े नौ इंच का अगर किसी ने पहनता है तो हम उसे दस इंच पर कटिंग करेंगे। इसलिए मैं आपको साढ़े नौ इंच के हिसाब से कटिंग करना बताऊंगी। हमने दस इंच पर एक मार्क कर लेना है और जो हमने दो इंच पर मार्क किया है उस पर हम ऊपर के राउंड का शेप ड्रॉ करेंगे और हमें साढ़े चार बाई दो इंच का एक बॉक्स बना लेना है। उस बॉक्स में हम ऊपर के राउंड का शेप बनाएंगे। हम स्केल से लाइनिंग बना लेते हैं और ये हमारा बॉक्स हमने बनाकर तैयार किया है। इसमें हमें राउंड का शेप देना है और ये वाला जो पार्ट है इसे हमें चेक करना है कि यह कितना है। ऊपर हमें हाफ इंच का एक मार्जिन छोड़ना है। उसके बाद हमें इसे नीचे का मार्क करना है। ऊपर हम जितना चाहें अपने हिसाब से छोड़ सकते हैं। आप चाहें तो आधा इंच का छोड़ें, आप चाहें तो एक इंच का, दो इंच का, जितना भी आप चाहें आप छोड़ सकते हैं। अब हमें नीचे के शेप में मार्किंग करनी है। यह हमारा सवा सात इंच आ रहा है।
सवा सात इंच का हम हाफ पार्ट पे मार्किंग करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन इसकी हम ड्रॉ कर लेंगे। हाफ में हमें इसे ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद हम इसकी मार्किंग करते हैं। हम इसकी ब्रॉडनेस का भी मार्क कर लेते हैं, जितनी हमें चौड़ाई लेनी है। मैं आपको ढाई इंच के हिसाब से इसकी ब्रॉडनेस बताऊंगी। हमने ये ढाई इंच का चौड़ाई रखनी है। ढाई इंच का हमने मार्क कर लिया है। अब हम इसमें शेप देंगे।
आपको ये शेप प्रेस की सहायता से बनाना बताऊंगी। ये देखिए, हमें प्रेस को इस तरह से रखना है। कोने को हमें इस वाले मार्क पर और सेंटर का जो मार्क है वहाँ पर हमें मिलाते हुए एक शेप ड्रॉ कर लेंगे। इसी तरह से हमें प्रेस को उल्टा रखकर इधर भी ये शेप ड्रॉ करना है। इस तरह से हमारी बिल्कुल आसानी से जो ये पत्ती का शेप है बनकर तैयार होगा। और जो सेंटर का पार्ट है यहाँ से हमें थोड़ा सा गोलाई में अब शेप दे लेना है, जिससे कि हमारा शेप जो है बिल्कुल परफेक्टली और अच्छे से बनकर तैयार हो। हम इसे अच्छी तरह से राउंड में शेप दे देंगे। अब ये हमारा शेप परफेक्ट बनकर तैयार हो चुका है। हम ऊपर वाले शेप को ड्रॉ कर लेते हैं। हाफ इंच का हमें मार्जिन छोड़ना है इसमें भी। उसके बाद हम इसे राउंड में boatneck के शेप में ड्रॉ कर लेंगे। ये हमने इसे भी ड्रॉ कर लिया है। अब हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे नेक में ड्रॉ करेंगे। पूरा नीचे तक हम इसमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए ड्रॉ कर लेंगे। आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके मत देखिएगा फ्रेंड्स। मैंने आपको अच्छी तरह से समझाने के लिए इस वीडियो को थोड़ा लंबा रखा है, बट आप इसे बिल्कुल आसानी से समझ पाएंगे, इसीलिए मैंने इसे इतना लंबी तरीके से बनाया है आपको, ताकि मैं आपको इसमें पूरी बेसिक और अच्छी तरह से जानकारी दे सकूं। अब हम इसकी आपको कटिंग कर कर बताते हैं। हमें सबसे पहले बाहर वाली लाइन को कट करना है। अब ये हमारी बाहर वाली लाइन कट हो चुकी है। अब हम इसकी अंदर वाली लाइन को कट कर लेते हैं। कट करने के बाद मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा कट हो चुका है और ये बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही प्यारा शेप हमारा निकल कर आया है। ये देखिए आप, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये, और बिल्कुल परफेक्टली और आसान तरीके से मैंने आपको इसे कटिंग करना बताया है।
अब जब हम इसे blouse में स्टिच करेंगे तो हमें इस तरह से इसे स्टिच नहीं करना है। मैं आपको बताती हूँ इसे हमें किस तरह से स्टिच करना है। आप वीडियो को पूरी देखिएगा। ये हमारा हमने बैक नेक की कटिंग की है और ये हमारे फ्रंट नेक की हमने कटिंग कर ली है।
हमारा जो बैक नेक है, हमें इसे यहाँ से इस तरह से स्टिच नहीं करना है। इसे हमें यहाँ सेंटर में से जो है कट लगाना है इस तरह से। अभी मैं आपको इसको कट लगाकर बताती हूँ।
आपको इसे किस तरह से स्टिच करना होगा। ये हमारा जो ये वाला पार्ट है, मैंने सिर्फ आपको बताने के लिए इसे साथ में ज्वाइन किया है, बट हमें इस तरह से इसे नहीं लगाना है। इसे हमें जो सेंटर है, सेंटर पार्ट में से हम इसे कट करेंगे और ये वाला जो पार्ट है हम इसे अलग अलग से लगाएंगे और इसे हम पहले ऊपर स्टिच करेंगे। उसके बाद में हमें इसे नीचे जितना गैप हमें इसमें लिया हुआ है उस तरह से गैप लेकर इसे हमें अलग से नेक में स्टिच करना है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आप stitching रिलेटेड वीडियोस देखने में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में।